Hi everyone, good morning, welcome to my another blog guys. How are you all? I hope you are all of doing fine. So मैं भी एकदम बढ़िया हूँ गाइस। तो आज भाई फूटा है, मेरे तरफ से आप सबको हैप्पी भाई फूटा। तो मैं नहा धोआ के आ गया सुबह सुबह। तो अभी मैं जाऊंगी पूजा के तैयारी करने के लिए, जो मतलब थाल पूजा का जो थाल होते हैं ना भाई फूटा देने के लिए, तो वही मैं रेडी करने के लिए अभी जाऊंगी। तो मैंने सोचा चलो वीडियो स्टार्ट कर लेती हूँ और मैं आप लोग को दिखाऊंगी मैं कैसे भाई फूटा देती हूँ, हम लोग का घर में भाई फूटा कैसे मतलब सेलिब्रेट करते हैं। तो ब्लॉग पेन पे बने रहो, मैं आगे आप लोग को वीडियो में दिखाती हूँ। तो चलो बाय। तो गाइस मैं रेडी हो चुकी हूँ भाई फूटा के लिए। तो मैं घर पे ही हूँ, ज़्यादा ऐसे रेडी नहीं हुआ, थोड़ा सा सिंपल सा कुर्ती पहन लिया और छोटा सा इयरिंग पहन लिया। तो चलो भाई फूटा दे लेती हूँ, उसका जो रस्म है मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। तो चलो स्टार्ट करती हूँ।
तो गाइस मैंने थाली सजा लिया, यहाँ पे धूप प्रदीप और फूल जो जो चाहिए, काजल, यहाँ पे मैंने मिठाई भी ले लिया। तो यहाँ पे सूता चाहिए, धागा, लाल जो धागा होते हैं ना वो चाहिए। यहाँ पे चंदन ले लिया। तो मैं कैसे मतलब देती हूँ आप लोग देख लो। हम लोग तो ऐसे ही देते हैं, हर साल मैं ऐसे ही देती हूँ भाई को। जो फर्स्ट टाइम है वो मतलब जो हिम होते हैं ना, हिम का जो पानी होते हैं, जो पेड़ पौधा में ऐसे सुबह सुबह देखती है ना, वो पानी उठा के रखनी पड़ती है। तो वही पानी से सात बार भाई के गालों पे लगाना पड़ती है, फिर खुद के गालों पे लगानी पड़ती है। ये रस्म होती है, सात बार ऐसे करना पड़ती है। तो मैं ही सात बार कर रही हूँ। तो नेक्स्ट रस्म होती है जो घट बिठाते हैं ना भाई के सामने, जो हम लोग पूजा वगैरह करते हैं उसके सामने घट बिठाते हैं। तो वो घट भाई के कपाल में सात बार लगानी पड़ती है, फिर खुद के कपाल में लगानी पड़ती है और ज़मीन में रखना पड़ती है। तो ऐसे सात बार करनी पड़ती है। तो मैं वही रस्म अभी कर रही हूँ। तो गाइस नेक्स्ट रस्म होती है फुटा लगाना, जो हम लोग भाई फुटा बोलते हैं उसको, मतलब लिटिल फिंगर से सात बार भाई के कपाल में लगाना पड़ती है और खुद के कपाल में भी लगानी पड़ती है। तो मैं वही कर रही हूँ। ये जो काजल है हमके दीपावली के दिन मतलब काली पूजा जहाँ पे होती है वहाँ जो दिया वगैरह जलाते हैं ना, वहाँ से उठा के लेके आई हूँ। और जो माँ है ना काली माँ के चरण में छुआ के लेके आई हूँ, क्योंकि माँ का आशीर्वाद मिले तो इसलिए वो काजल हम लोग लगाते हैं भाई फूटा के दिन।
और फुटा लगाने के बाद मैं यहाँ पे तिलक लगा रही हूँ, क्योंकि तिलक भी करना पड़ती है। और नेक्स्ट जो रस्म होती है और आरती करनी पड़ती है, भाई को आरती देना पड़ती है। जैसे भाई मतलब भाई का पूजा होती है उस दिन, तो भाई को पूजा हर तरफ से मतलब पूजा करनी पड़ती है। तो वही मैं पूजा कर रही हूँ। और मन में मन एक मंत्र है वो बोलना पड़ती है, जो भाई के सलामती के लिए मतलब करते है बहन। तो मन में मन एक मंत्र है वो मैं बोल रही हूँ और यहाँ पे आरती कर रही हूँ। और जो धान धूप होते हैं ना, वो भाई के माथे पे देनी पड़ती है और वो आशीर्वाद होती है भाई के लिए। एक बहन भाई के लंबे आयु के लिए वही पूजा करती है और आशीर्वाद देती है उसको धान धूप दे के। तो गाइस इस रस्म में होती है हाथों में धागा बांधना पड़ती है, लाल धागा, तो मैं वही बाँध रही हूँ। और जैसे हम राखी वगैरह में ऐसे राखी बांधते हैं ना भाई के अच्छे के लिए, तो यहाँ पे मैं धागा बाँध रही हूँ, लाल धागा, शगुन का धागा होती है, तो ये बांधना पड़ती है, तो मैं वही बाँध रही हूँ। तो गाइस सारे रस्म लगभग हो गया, अभी लास्ट में कुछ खिलानी पड़ती है, तो वही मैं अभी मिठाई खिला रही हूँ। तो सारे रस्म हो ही गया, अभी सब कुछ खिलानी पड़ती है जो जो चीज़ लाए हो, तो अभी कुछ शगुन देनी पड़ती है हाथ में। तो मैं तो फ़िलहाल उसको पैसा दे रही हूँ, मेरे हाथ में अभी फ़िलहाल है नहीं इतना ज़्यादा। तो गाइस हम लोग बाई फुटा देने के बाद हम लोग का रस्म होती है साग भात खिलाना, जो लंच करते हैं उसमें साग देनी पड़ती है, तो वही मैं साग भाई को खिला रही हूँ।
इसका वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना, नया आए तो सब्सक्राइब जरूर करना। तो बाय Bai guys, जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।